नमस्कार शिक्षार्थियों, मैं डॉक्टर सोमू सिंह, काशी हिंदू विश्वविद्यालय के शिक्षा संकाय में सहायक आचार्य हूँ। आज आपके सामने परिचर्चा प्रस्तुत है भारतीय राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986। यह शिक्षा नीति क्यों बनी और इसमें क्या मुख्य सिफारिशें थीं, क्या-क्या सिफारिशें प्रारंभिक शिक्षा से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित थीं, क्या-क्या सिफारिशें प्रारंभिक शिक्षा से अप्रत्यक्ष रूप से संबंधित थीं, इस पर हम चर्चा करेंगे। और उन्नीस सौ बानवे में जो संशोधन हुए, इसमें परिमार्जन हुए, वो क्या हुए, इस पर चर्चा करेंगे। भारत सरकार ने अगस्त उन्नीस सौ पिचासी में एक दस्तावेज तैयार किया। उस दस्तावेज का शीर्षक था शिक्षा की चुनौती, नीति संबंधी परिप्रेक्ष्य, challenge of education a policy perspective. इस दस्तावेज पर संपूर्ण भारत में पर्याप्त विचार विमर्श किया गया और विभिन्न वर्गों ने अपनी प्रतिक्रियाएँ व्यक्त की। तब सन 1986 में भारत सरकार ने नई शिक्षा नीति का प्रारूप तैयार किया और इस शिक्षा नीति में कुल 12 खंड थे, 12 खंडों में विभक्त थी। पहले खंड में प्रस्तावना, द्वितीय खंड में शिक्षा का सार तथा शिक्षा की भूमिका से संबंधित प्रस्ताव थे, तृतीय खंड में राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था, चतुर्थ खंड में समानता के लिए शिक्षा, पंचम खंड में विभिन्न स्तरों पर शिक्षा का पुनर्गठन कैसे हो, इस पर चर्चा थी। छठवें खंड में तकनीकी एवं प्रबंध शिक्षा, सातवें खंड में शिक्षा व्यवस्था को कारगर कैसे बनाया जाए, इस संबंध में प्रस्ताव थे। शिक्षा की विषय वस्तु तथा प्रक्रिया को कैसे नया मोड़ दिया जाए, इसकी चर्चा आठवें खंड में थी। नवें खंड में शिक्षकों की सेवा शर्तें, शिक्षा की विषय वस्तु तथा प्रक्रिया को नया मोड़ कैसे दिया जाए, इस संबंध में चर्चा आठवें खंड में थी। नवें खंड में शिक्षक के संबंध में चर्चा थी। दसवें खंड में शिक्षा का प्रबंध कैसे हो, इससे संबंधित प्रस्ताव हैं। और ग्यारहवें खंड में शिक्षा के संसाधन तथा शिक्षा की समीक्षा किस प्रकार हो, इस संबंध में प्रस्ताव थे। बारहवें खंड में भविष्य के संबंध में भी कुछ प्रस्ताव थे। अब आपके मन में प्रश्न उठता उठ सकता है कि आखिर क्यों 1986 में नई शिक्षा नीति लानी पड़ी भारत सरकार को। निश्चित रूप से उन्नीस सौ अड़सठ की शिक्षा नीति की उपलब्धियाँ स्वयं में महत्वपूर्ण थीं, किंतु यह भी सच है कि उन्नीस सौ अड़सठ की शिक्षा नीति के अधिकांश सुझाव कार्य रूप में परिणत नहीं हो सके, क्योंकि क्रियान्वयन की पक्की योजनाएँ नहीं बन सकी, न स्पष्ट दायित्व निर्धारित किए गए और न ही वित्तीय एवं संगठन संबंधी व्यवस्थाएँ हो सकीं। परिणाम स्वरूप विभिन्न वर्गों तक शिक्षा को पहुँचाने, उसका स्तर सुधारने और उसका विस्तार करने जैसे महत्वपूर्ण कार्य नहीं हो सके। तब भारत सरकार ने संवैधानिक लक्ष्यों की प्राप्ति में आ रही बाधाओं, गाँव एवं शहर के फ़र्क को कम करने, ग्रामीण क्षेत्रों में रोज़गार के विविध और व्यापक साधन उपलब्ध कराने और आने वाली पीढ़ियों में मानवीय मूल्यों और सामाजिक न्याय के प्रति गहरी प्रतिबद्धता प्रतिष्ठित करने संबंधी चुनौतियों तथा सामाजिक आवश्यकताओं से निपटने के लिए एक नई शिक्षा नीति को तैयार किया। द्वितीय खंड में भारत सरकार ने स्पष्ट किया कि हमारे राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में शिक्षा सबके लिए है, शिक्षा संस्कृति बनाने का माध्यम है, शिक्षा के द्वारा राष्ट्रीय एकता की भावना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है। शिक्षा समझ एवं चिंतन को स्वतंत्र करती है। शिक्षा अर्थव्यवस्था के विभिन्न स्तरों के लिए मानव शक्ति को विकसित करती है। शिक्षा वर्तमान एवं भविष्य के निर्माण का मुख्य साधन है। तृतीय खंड में राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था का स्वरूप कैसा हो, इस बारे में स्पष्ट रूप से चर्चा है। एक निश्चित स्तर तक प्रत्येक बच्चे को बिना किसी जाति, धर्म, स्थान या लिंग भेद के लगभग एक जैसी अच्छी शिक्षा उपलब्ध हो, इस हेतु सरकार उपयुक्त रूप से वित्त पोषित कार्यक्रमों को प्रारंभ करेगी। ये इसमें संकल्प लिया गया। सन 1968 की शिक्षा नीति में अनुशंसित सामान्य स्कूल प्रणाली को क्रियान्वित करने की दिशा में प्रभावी कदम उठाए जाएँगे। कॉमन स्कूल स्कूल सिस्टम को और प्रभावी ढंग से क्रियान्वित करने के लिए इन्होंने यह भी संकल्प लिया। राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत इन्होंने ये माना कि सारे देश में एक ही प्रकार की संरचना होनी चाहिए। टेन प्लस टू प्लस थ्री ढांचे के पहले दस वर्षों का विभाजन इन्होंने कहा कि निम्न प्रकार होगा। प्रारंभिक शिक्षा में पाँच वर्ष का प्राथमिक स्तर, तीन वर्ष का उच्च प्राथमिक स्तर तथा उसके बाद दो वर्ष का हाई स्कूल। राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था पूरे देश के लिए एक राष्ट्रीय पाठ्यक्रम के ढांचे पर आधारित होगी, जिसमें पाठ्यक्रम का एक अंग अनिवार्य होगा तथा बाकी अंग लोचनीय होंगे, जिसमें स्थानीय आवश्यकताओं और विविधताओं के अनुसार तत्वों को शामिल किया जा सके। इन्होंने कहा कि प्रत्येक चरण पर दी जाने वाली शिक्षा का स्तर न्यूनतम स्तर निर्धारित किया जाएगा। शिक्षा ऐसी होगी कि जो नई पीढ़ी में विश्वव्यापी दृष्टिकोण सुदृढ़ कर सके, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एवं शांतिपूर्ण अस्तित्व की भावना बढ़ा सके, ऐसा इनका मानना था। देश में संपर्क भाषा को बढ़ावा देने के लिए भी प्रयास किया जाएगा।
ये इस खंड के अंतर्गत नई शिक्षा नीति में कहा गया था। एक और महत्वपूर्ण प्रस्ताव, खुली शिक्षा तथा दूरस्थ शिक्षा, इन्होंने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली के अंग होंगे और ये प्रभावी तरीके से युवा वर्ग, गृहिणियों, किसानों, मजदूरों, व्यापारियों आदि को अपनी पसंद व सुविधा के अनुसार शिक्षा जारी रखने के अवसर प्रदान करेंगे। एक अन्य महत्वपूर्ण सुझाव, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, भारतीय चिकित्सा परिषद को राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था के क्रियान्वयन में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने के लिए सुदृढ़ किया जाएगा। ये संस्थाएँ एनसीईआरटी और न्यूपा के साथ मिलकर शिक्षा नीति के क्रियान्वयन में सहभागी होंगे। तीसरे खंड में समानता के लिए शिक्षा के बारे में स्पष्ट रूप से उल्लेख किया गया है कि महिलाओं की स्थिति में आधारभूत परिवर्तन लाने के लिए शिक्षा का उपयोग किया जाएगा। अनुसूचित जातियों के विकास में उन बातों को मुख्य रूप से शामिल किया जाएगा जिससे कि वो शैक्षिक शिक्षा की मुख्य धारा से जुड़ सकें। इसके लिए प्रोत्साहन, पूर्व मैट्रिक छात्र योजना, लगातार सूक्ष्म योजना, अनुसूचित जाति के शिक्षकों की नियुक्ति, अनुसूचित जाति बाहुल्य क्षेत्रों में स्कूलों, बालवाड़ियों तथा प्रौढ़ शिक्षा केंद्रों की स्थापना की जाएगी। अनुसूचित जनजाति बाहुल्य क्षेत्रों में स्कूल खोलने, पाठ्यक्रम जनजातीय भाषाओं में बनाने, अनुदेशन सामग्री भी उसी भाषा में बनाने, आवासीय स्कूल खोलने, प्रोत्साहन योजना बनाने जैसे उपायों को भी लागू किया जाएगा। अल्पसंख्यकों की शिक्षा पर भी ध्यान देने की बात इसमें कही गई। शारीरिक व मानसिक दृष्टि से विकलांग लोगों के लिए विशेष स्कूल खोले जाने की बात है। उनके लिए व्यावसायिक प्रशिक्षण की पर्याप्त व्यवस्था की जाएगी और उनका अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम इस तरीके से पुनर्गठित किया जाएगा ताकि शिक्षक विकलांग बच्चों की समस्याओं से निपट सकें। पाँचवें खंड में शिक्षा का पुनर्गठन कैसे हो, इस बात पर चर्चा है। इन्होंने कहा कि प्राथमिक स्कूलों में आवश्यक सुविधाओं का प्रावधान किया जाएगा और स्कूल छोड़कर जाने वाले बालकों की समस्या का समाधान करने को उच्च प्राथमिकता दी जाएगी। एक महत्वपूर्ण सुझाव, विशिष्ट योग्यता या अभिवृत्ति वाले बच्चों के लिए गति निर्धारक स्कूल देश के विभिन्न हिस्सों में खोले जाएँगे, जिसके बाद देश के कुछ हिस्सों में जवाहर नवोदय विद्यालय खोले गए और उन्होंने ग्रामीण परिवेश के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने में योगदान दिया। शिक्षा के पाठ्यक्रम तथा प्रक्रिया का अभिनवीकरण के लिए इन्होंने कहा कि सांस्कृतिक पाठ्यवस्तु को पाठ्यक्रम और प्रक्रियाओं का हिस्सा बनाया जाएगा। पुस्तकों तक सभी वर्गों के छात्रों की पहुँच आसानी से हो, अच्छी पुस्तकें लिखी जाएँ और इस बारे में प्रयास किया जाएगा और विज्ञान शिक्षा को मजबूत किया जाएगा जिससे बालकों में जिज्ञासा, सृजनशीलता जैसी योग्यताओं का विकास हो सके। खेलकूद व शारीरिक शिक्षा अधिगम प्रक्रिया के अंग होंगे, मूल्यांकन में भी इनको शामिल किया जाएगा। युवकों को राष्ट्रीय और सामाजिक विकास के कार्यों में सम्मिलित होने के अवसर दिए जाएँगे।
बच्चों को एनसीसी, राष्ट्रीय सेवा जैसी योजनाओं में कम से कम किसी एक में भाग लेने का अवसर प्राप्त कराया जाए। सतत व्यापक मूल्यांकन लागू करने के संबंध में परीक्षा संचालन में सुधार करने, माध्यमिक स्तर से सत्र प्रणाली शुरू करने और अंकों के स्थान पर ग्रेड का प्रयोग करने जैसे उपाय इन्होंने सुझाए। अध्यापकों के बारे में शिक्षा नीति में कहा गया है कि अध्यापक अध्यापक चयन विधियों को पुनर्गठित किया जाना चाहिए। अध्यापकों का वेतन तथा सेवा शर्तें उनके सामाजिक दायित्व और प्रोफेशनल दायित्व के इस प्रोफेशन रूप में इस प्रकार हो कि प्रतिभाओं को आकर्षित करने का एक कार्य हो सके। संपूर्ण राष्ट्र में एक समान वेतन तथा सेवा शर्तों के प्रयास किए जाएँगे, जो कि अभी भी एक तरह का डिमांड ही है। और एक अन्य महत्वपूर्ण सुझाव कि जिला स्तर पर जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना की जाएगी, जो प्रारंभिक स्कूल के शिक्षकों तथा अनौपचारिक शिक्षा में कार्यरत व्यक्तियों के लिए पूर्व सेवा एवं सेवारत पाठ्यक्रम संचालित करेंगे। संसाधनों के बारे में इन्होंने कहा कि दान, उपहार, शुल्क आदि की सहायता से संसाधनों को विकसित किया जाएगा। अब आपके सामने ये चर्चा करना आवश्यक है कि उन्नीस सौ छियानवे की राष्ट्रीय शिक्षा नीति में आखिर क्या परिवर्तन, परिमार्जन उन्नीस सौ बानवे में किए गए। मुख्य रूप से जो परिवर्तन किया गया उसमें उन्होंने प्लस टू स्तर को स्कूल शिक्षा के अंग में स्वीकार करने का संकल्प लिया और उन्होंने ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड को अधिक व्यापक करने, जिसमें उन्होंने प्रत्येक स्कूल को तीन बड़े कमरे और दो अध्यापक उपलब्ध कराने की बात कही और इन्होंने कहा कि भविष्य में नियुक्त होने वाले 50 प्रतिशत अध्यापक महिलाएँ होंगी। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड को उच्च प्राथमिकता स्तर पर विस्तृत किया जाएगा और निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए एक राष्ट्रीय मिशन चलाया जाएगा। माध्यमिक शिक्षा संस्थाओं में कंप्यूटर साक्षरता को बढ़ावा दिया जाएगा। ये कुछ संशोधन ऐसे थे जो उन्नीस सौ छियासी की नीति में किए गए। संशोधन आप देख सकते हैं कि उन्नीस सौ बानवे में उन्नीस सौ छियासी वाली राष्ट्रीय शिक्षा नीति को ही एक तरह से आगे बढ़ाया गया और कुछ संकल्पों को अधिक व्यापक आधार दिया गया तो कुछ संकल्पों के प्रति उनको दोहराया गया और एक आशा की किरण है कि केंद्र सरकार ने उस पर ध्यान दिया। साक्षरता अभियान पर जोर देने, शिक्षा के व्यापक कार्यक्रम उपलब्ध कराने, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कार्यक्रम व्यापक करने, महिलाओं की अध्यापक के रूप में नियुक्ति करने, अनौपचारिक शिक्षा पर अधिक जोर देने, लड़कियों व पिछड़े बच्चों वर्गों के बच्चों के नामांकन पर अधिक जोर देने, मुक्त अधिगम प्रणाली को मजबूत करने, राष्ट्रीय मूल्यांकन संगठन संगठित करने, जनसंख्या शिक्षा पर अधिक बल देने तथा परीक्षा सुधार संबंधी प्रारूप तैयार करने जैसे अनेक महत्वपूर्ण संशोधन तथा परिमार्जन राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में किए गए। अब से स्पष्ट हो गया है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भारत की शिक्षा व्यवस्था के बारे में काफ़ी विस्तार से सुझाव दिए गए, उसका स्वरूप स्पष्ट किया गया। आप सभी प्रारंभिक शिक्षा से जुड़े हुए हैं, आप सभी शिक्षार्थी, आपसे मेरा एक निवेदन है, आप जहाँ पर भी कार्यरत हैं, आप शिक्षक के रूप में, आप यह देखें कि आपका विद्यालय कब खुला, कब स्थापित हुआ और उस विद्यालय में इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति की किसी सिफारिश का, किसी सुझाव का किस तरीके से क्रियान्वयन दिख रहा है। आप पाएंगे कि हो सकता है आपके विद्यालय का कोई एक कक्ष ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के तहत बना हो, या आप पाएंगे कि आपके विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति भी इस शिक्षा नीति के आने या उसके परिमार्जन के बाद हुई हो, इस पर ध्यान गया हो। तो प्रारंभिक शिक्षा में इस शिक्षा नीति और इसमें किए गए उन्नीस सौ बानवे में कुछ संशोधनों के बाद प्रारंभिक शिक्षा में काफ़ी आमूलचूल परिवर्तन आया, जिसमें आप देखते होंगे, अभी आपने डाइट का नाम सुना होगा या डाइट आपने देखी भी होगी जाकर के, वहाँ पर प्रारंभिक शिक्षकों को सेवा से पूर्व और सेवा के दौरान प्रशिक्षण का अवसर प्राप्त होता है और वो एक फंक्शनल यूनिट है जहाँ पर प्रारंभिक शिक्षकों को एकेडमिक सपोर्ट प्रदान किया जा रहा है। तो निश्चित रूप से आप राष्ट्रीय शिक्षा नीति के उन सुझावों पर अपना ध्यान केंद्रित करेंगे जो प्रारंभिक शिक्षा से जुड़े हुए हैं, तो यह आपको स्पष्ट परिलक्षित होगा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 और उसके संशोधनों ने भारत की राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था को, उसकी संरचना को, उसके शिक्षा के विस्तार को, शिक्षा के विभिन्न वर्गों तक पहुंच को, शिक्षा में विज्ञान और तकनीकी के आगमन को और कंप्यूटर के प्रयोग को बढ़ावा देने को काफ़ी महत्वपूर्ण तरीके से न केवल रेखांकित किया था, बल्कि भारत सरकार ने उस, उसकी कई सिफारिशों को, कई प्रस्तावों को लागू भी किया। और आप देखते हैं कि लागू होने के बाद परिवर्तन कई क्षेत्रों में परिलक्षित हो रहा है। आज हम कंप्यूटर के क्षेत्र में काफ़ी आगे हैं। हमारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स पूरी दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में अपनी प्रतिभा के दम पर अपना स्थान काफ़ी मजबूत बनाए हुए हैं। आप सभी से निवेदन एक बार फिर कहूँगा कि आप अपने विद्यालय के इतिहास से जुड़कर एक बार देखें कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति का आपके विद्यालय से क्या संबंध रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद।